सो गाइस, Tiki App Par Blue Tick कैसे ले, आज की इस वीडियो में आप सभी को मैं बताऊंगा Tiki App पर आप सबको Blue Tick कैसे मिलेगा। तो वीडियो में एंड तक बने रहना, वीडियो को स्किप मत करना। अगर आप वीडियो को स्किप कर देते हो भाई, मैं गारंटी के साथ बोलता हूं कभी भी आपको Tiki App Par Blue Tick नहीं मिलेगा। तो वीडियो में एंड तक बने रहना, वीडियो को स्किप मत करना। सो गाइस देखिए, टिकी ऐप में न्यू न्यू इवेंट आते रहते हैं या फिर न्यू फीचर्स ऐड किए जाते हैं। उसमें आपको कुछ क्वेश्चन का आंसर देना होता है एंड उनकी कुछ रिक्वायरमेंट होती है वो आपको कंप्लीट करना होता है। तो वो आपके सामने ब्लू टिक रख देते हैं। अगर आप उनकी रिक्वायरमेंट एंड क्वेश्चन का आंसर दे देते हो एंड आप वीडियो अपलोड करते हो Tiki App पर, तो आपकी आईडी को वेरीफाई कर दिया जाता है, आपकी आईडी पर ब्लू टिक लगा दिया जाता है। बट ये सबको नहीं देते। अगर 1000 पर्सन उनके क्वेश्चन का आंसर देते हैं एंड उनकी रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं, मतलब स्टार वगैरह कंप्लीट करते हैं, तो वो 1000 पर्सन में से सिर्फ और सिर्फ 50 बंदों को ब्लू टिक देते हैं, 950 बंदों को नहीं देते। उनको क्यों नहीं देते, उसमें आपकी भी गिनती आती है, आपकी आईडी पर भी अभी तक ब्लू टिक नहीं मिला। तो आपकी आईडी पर ब्लू टिक कैसे लगेगा, आप सबको ब्लू टिक कैसे मिलेगा, अब मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपको रिजेक्ट किया जाता है बार बार, आगे से आपको रिजेक्ट नहीं किया जाएगा, डायरेक्ट आपकी आईडी पर ब्लू टिक लगा दिया जाएगा। देखिए, अभी टिकी ऐप में future star आया था तो उसमें सबको वाइट टिक दिया गया। अगर उसमें आप रेगुलर वीडियो अपलोड करते रहते हो एंड अच्छी क्वालिटी के साथ आप वीडियो अपलोड करते हो तो धीरे धीरे आपके अकाउंट को ब्लू टिक मिल जाएगा, मतलब आपकी आईडी पर ब्लू टिक लगा दिया जाएगा वाइट टिक की जगह पर। तो आपको रेगुलर वीडियो अपलोड करते रहना है एंड अच्छे अच्छे कंटेंट आपको अपलोड करते रहना है। देखिए, आज मैं आपको Tiki App Par Blue Tick लेने की ऐसी ट्रिक बताने जा रहा हूँ। कभी भी टिकी ऐप में कोई न्यू फीचर्स आता है तो सबसे पहले ब्लू टिक आपको मिलेगा अगर आप उसमें अप्लाई करते हो। देखिए, अगर आपने Tiki App पर क्रिएटर वेरिफिकेशन नहीं किया तो कर दीजिए जाकर। अभी आपको अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है, then ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, क्रिएटर वेरिफिकेशन कर लीजिए एंड future star में आपने क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया तो दे दीजिए और वहाँ पर डेली आप स्टार गेन करते रहे। तो देखिए, अब आपको ब्लू टिक तो नहीं मिला है because आपकी आईडी को क्रिएटर वेरिफिकेशन में भी रिजेक्ट किया गया है एंड future star में भी आपकी आईडी को रिजेक्ट किया गया है। आपकी आईडी पर अब ब्लू टिक कैसे मिलेगा, ध्यान से आप सुनिए। अब आपको अपनी आईडी पर क्या करना है, देखिए रेगुलर आपको वीडियो अपलोड करना स्टार्ट कर देना है। अगर आप Tiki App पर रेगुलर वीडियो अपलोड नहीं करोगे तो आपकी आईडी पर आपको ब्लू टिक नहीं मिलेगा। सेकंड, आपको वीडियो वीडियो क्वालिटी के साथ अपलोड करना है। आप में से बहुत ज़्यादा पर्सन क्या करते हैं, टिकी ऐप के कैमरे से ही वीडियो शूट करते हैं, then upload कर देते हैं। टिकी ऐप के कैमरे से वीडियो शूट करते हो तो टिकी ऐप का कैमरा एकदम बकवास है। देखिए, आपको अपने मोबाइल के मेन कैमरे से वीडियो शूट करना है। आपको अपने मेन मोबाइल के कैमरे की सेटिंग अच्छे से कर लेना है, उसमें फिल्टर वगैरह आप अच्छे से ऐड कर ले ताकि आपकी वीडियो क्वालिटी ज़बरदस्त आए। और आपको वीडियो शूट कितनी क्वालिटी में करना है जान लीजिए। आपको वीडियो शूट 1080p थर्टी एफ पी एस या सिक्सटी एफ पी एस पर वीडियो को शूट कर लेना है और आपको अपनी वीडियो का साइज़ नाइन एस सिक्सटीन रखना है। समझ गए, ये साइज़, ये नहीं, ये वाला साइज़ रखना है हमेशा आपको। अगर आप Tiki App Par video अपलोड करते हो, अपनी आईडी पर ब्लू टिक चाहिए तो नाइन एस सिक्सटीन साइज़ में आपको वीडियो शूट करना है। जब आप वीडियो शूट कर लेते हो then आपको उस वीडियो को अच्छे से एडिट करना है ताकि आपकी वीडियो क्वालिटी और भी बेस्ट हो जाए। तो वीडियो एडिटिंग आपको नहीं आता तो आप यूट्यूब पर सीख सकते हो। आपको यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर मिल जाएंगे जो सिर्फ और सिर्फ आपको एडिटिंग सिखाते हैं। आप अपनी वीडियो की एडिटिंग अच्छे से सीख ले। जब आप अपनी वीडियो क्वालिटी इंप्रूव कर लेते हो then आपको Tiki App Par रेगुलर वीडियो अपलोड करना स्टार्ट कर देना है। जब रेगुलर वीडियो अपलोड करते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपको Tiki App के ट्रेंडिंग टॉपिक पर बनाना है। मतलब Tiki App के सर्च बार में ट्रेंडिंग में कोई भी न्यू हैशटैग आता है, न्यू बैनर आता है तो उस पर आपको जस्ट पार्टिसिपेट करना है, जस्ट उस पर वीडियो बनाकर अपलोड कर देना है। तो अगर आप ट्रेंडिंग टॉपिक पर ज़्यादा वीडियो बनाओगे, एंड यहाँ पर आपको और भी ट्रिक बता देता हूँ। देखिए Tiki App पर कोई भी वीडियो तेज़ी के साथ वायरल हो रहा है उसके साउंड पर आप वीडियो बनाकर जरूर अपलोड करें, आपकी वीडियो पर अच्छे व्यूज़ एंड लाइक आएंगे। एंड Tiki App के ट्रेंडिंग में कोई सॉन्ग चल रहा है तो उस पर भी आप वीडियो बनाकर अपलोड करें। आपकी वीडियो क्वालिटी ज़बरदस्त होना चाहिए। देखिए बार बार मैं आपको यही बोल रहा हूँ, अगर आपकी वीडियो के पिक्सल फटते हैं, आपका वीडियो में फेस क्लियर नहीं दिखता है एंड आप अपनी वीडियो में बहुत ज़्यादा हैशटैग लगाते हो वीडियो अपलोड करते टाइम एंड आपकी वीडियो का साइज़ नाइन एस सिक्सटीन नहीं है तो आपकी वीडियो को फ्रीज कर दिया जाता है एंड आपकी आईडी पर आपको कभी भी ब्लू टिक नहीं मिलेगा। तो वीडियो क्वालिटी के साथ आपको वीडियो अपलोड करना है। एंड यहाँ पर आप सभी को मैं बता देता हूँ, जब आप Tiki App Par रेगुलर वीडियो अपलोड करना स्टार्ट कर देते हो तो आपकी टिकी वीडियो Tiki App के फॉर you page पर जाना स्टार्ट हो जाता है। आपकी वीडियो पर अच्छे व्यूज़ एंड लाइक आना स्टार्ट हो जाता है, आपका वीडियो वायरल भी हो जाता है। जब आपकी वीडियो पर अच्छे व्यूज़ एंड लाइक आना स्टार्ट हो जाते हैं, आपके फॉलोअर्स इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाते हैं, तो आपकी वीडियो की जो एंगेजमेंट होती है वो बढ़ जाती है। मतलब आपकी जो वीडियो की एंगेजमेंट है अगर वो अच्छी हो जाती है, आपकी वीडियो पर अच्छे व्यूज़ आते हैं, अच्छे लाइक आते हैं, अच्छे कमेंट आते हैं, अच्छे शेयर आते हैं, तो Tiki App आपकी वीडियो की एंगेजमेंट देखता है, आपकी एंगेजमेंट क्या है, तो वो आपकी एंगेजमेंट चेक करता है। अगर आपकी एंगेजमेंट अच्छी हो गई है तो आपको आपकी आईडी पर ब्लू टिक मिल जाएगा, कहीं पर भी आपको अप्लाई नहीं करना है। और देखिए अगर कोई न्यू फीचर्स या कोई न्यू इवेंट आता है कि वहाँ पर आपको इन क्वेश्चन का आंसर देना है और ये रिक्वायरमेंट आपको पूरी करनी है, तो वहाँ पर आप जैसे ही करोगे और जो जो मैंने आपको बताया ये सब ट्रिक अगर आप फॉलो करते हो, वीडियो क्वालिटी के साथ वीडियो अपलोड करते हो, जस्ट आपकी आईडी पर आपको ब्लू टिक मिल जाएगा, आपकी आईडी को रिजेक्ट नहीं किया जाएगा। Tiki App ज़्यादातर आपकी आईडी को इसलिए रिजेक्ट करता है, आपकी वीडियो क्वालिटी अच्छी नहीं होती है। और जब आपकी वीडियो क्वालिटी अच्छी होती है, आप अप्लाई करते हो ब्लू टिक के लिए, तो आपकी आईडी पर आपको ब्लू टिक मिल जाएगा। तो गाइज इस वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो को एक लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना एंड अगर चैनल सब्सक्राइब करना भूलोगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।